आज हम लोग relational algebra के बारे में पढ़ेंगे अर्था संबंध परक बीजगरित काफी important होता है relational algebra तो अगर हम संबंध परक बीजगरित की बात करें तो एक प्रतिकात्मक अर्था प्रोसिजरल क्वेरी भासा है यह भासा language प्रस्णों का उत्तर देने के लिए संचालकों अर्थात operator का उप्योग करती है यह एक प्रतिकात्मक अर्थात प्रोसिजरल क्वेरी लेंग्वेज यह क्या है इट इस अर्थात प्रोसिजरल क्वेरी लेंग्वेज अगर हम संबंद परक की हम बात करते हैं कि आपस में संबंद कैसे है बेजगरित relational algebra में कुछ मूल operation अर्थात basic operation होते हैं कुछ basic operation होते हैं जो dbms की data को process अगर हम dbms की data को process करने की बात करने तो उसमें उप्योग कियाते हैं अगर हम relational algebra operators की हम बात करें तो इनको हम दो भागो में divide कर सकते हैं एक basic operators और दूसरा है extended या derived operators अगर हम basic operator की बात करने हैं तो इसमें हम इसे 2 भागो में divide कर सकते हैं एक है unary operator और दूसरा है binary operator अगर हम Extended की बात करें तो इसमें है Join Operator, ठिक, दूसरा है Division Operator, तीसरा है Intersection Operator, ठिक अगर हम Unary की बात करतें इसमें है Projection Operator, ठिक, Projection Operator, दूसरा है Selection Operator और तीसरा है Rename Operator अगर हम binary की बात करें तो इसमें है एक है unary operator दूसरा है cross product और तीसरा है minus अर्थाथ set difference operator आईए हम आगे बात करते हैं तो अगर हम select operator की बात करें तो select क्या करता है इसके दोरा किसी दी गई सर्थ को पूरा करने के लिए double को चैनित किया आता है हम double को चैनित करते हैं और इसमें sigma notation से दर्सा आते हैं इसे किसे sigma से दर्सा आयता है आगे अगर हम project operator की बात करें तो project operation इस operation के दोरा तालिका अर्था table से कुछ columns को कुछ columns को क्या करते हैं चैनित किया आता है तथा says को छोड़ दिया आता है अगे हम बात करते हैं set operation की अगर हम set operation की बात करें तो इसे union operation के भी कहा जाता है इसे set theory की तरह u से दर्सा आता है set operation निम्न प्रकार की होते हैं आईए अब हम बात करते है set operation की तो अगर हम set की बात करें इसमें एक है union operation तो union मतलब ना भी बता है जोड़ने के बारे में तो इस operation की बात करें इसमें दोनों relation मतलब यह टेबल की बात हो रही है दोनों relation में tuple की उपस्थिती होती है अगे अगर हम set intersection की बात करें इसमें क्या होता है इसमें केवल वर्टपल केवल वर्टपल सामिल होता है जो दोनों relation में मौझूद अर्था प्रजेंट होता है जो दोनों प्रजेंट होता है वही intersection में आता है अगर हम set difference की बात करें तो इसमें क्या होता है इस operator, इस operation की विशेष्टा गया है कि टपल एक relation में तो उपस्चित होता है परन्तु दूसरे relation में नहीं अगर हम difference की बात करें तो एक में तो उपस्चित होगा दूसरे में नहीं उपस्चित होगा आगे हम बात करते हैं Cartesian product तो Cartesian product क्या है दो टेबल का multiplication तो इस operation में दो relation को मिली जानकारी को जोड़ा जाता है या इसे cross की दोरा, मतलब दोनों में जानकारी है, पहले की जानकारी दूसरे से मनलब एक में चार है और दूसरे में चार है, तो 4 into 4 यहनि 16 आपको output मिलेगा, एक में 2 है, दूसरे में 2 है तो 2 into 2, यहनि 4 मिलेगा मतलब पहले का पहली table का पहला row, दूसरे table के पहले row से, दूसरी table का पहला row, दूसरी table के पहले इस तरह, पहला दूसरा, पहला दूसरा दूनों आपसे multiply हो जाएंगे तो एक में दो है, एक में दो है, टूटल हमें चार रो प्राप्त होंगे. अब आगे बात करते है, rename operation, rename नाम बदलने के लिए जो था, इसके दोरा rename या attribute name को एक बार फिर दोनों को rename किया जाता है, हम attribute का नाम बदल सकते हैं, अगर हम बदलना चाहें, तो rename से बदल भी सकते हैं, आगे natural join operation, अगर हम natural join की बात करें, तो natural join क्या करता है, कि जो दो table है, दो table के बीच में आपस में जो दो column होंगे, जो naturally जोड़ सकते हैं, उनको जोड़ कर हमें output देता है, इस operation की विश्चता यह है, कि यह एक binary operation है, यह क्या है, it is a binary operation, अर्थाथ, यह selection और Cartesian product को एक operation मिला देते हैं, इसे join चिन द्वारा जोड़ कि यह natural join है, जोड़ कि इसमें क्या होता है, कि automatic जो भी दो relation में column सेम होते हैं, उनहीं से value निकाल के दिखाता है, एक्जाम के बात करेते हैं, एक्जाम में कुछ पुछना पूछे आते हैं, उनके बज़े, जैसे database की तार्किक समर्चना है, logical structure, that is a schema, logical structure क्या बोलते इसकी मात कहते हैं, database में attribute होता है, attribute क्या होता है, column, जिसे कि अगर implied column क्या होगा, name, age, data birth, तो वो क्या होगा, उसका attribute होगा, आगे हम ER diagram की बात करें, तो ER diagram को प्रदर्सित करने का graphical तरीका है, तो यह क्या है, entity relationship diagram, एक entity, ठीक है, entity classes और उनका आपस में संबन, या entity ER, entity relationship diagram, एक entity, दूसरे entity से किस प्रकार जुड़ा है, उसको बताता है, आगे देते हैं, ER diagram में attribute को प्रदर्सित कियाता है, तो अगर ER diagram की बात करें, तो attribute को आयताकार box दोरा हम प्रदर्सित करते हैं, किसके दोरा करते हैं, आयताकार box दोरा प्रदर्सित करते हैं, आगे बात कर एक record विशेश छीत जो प्रतेक record को विशेश रूप से पहचान दिलाता है तो इसे बोलते हैं कुझी field कुझी field मतलब की field आगे बाते ER diagram में relation type प्रदसित किया आता है तो relation के लिए हम लोग इसमें diamond box पनाते हैं किसी entity relationship diagram में किसी विद्यार्थी के नाम तथा पत्य को कहते हैं तो नाम पता क्या है उसका attribute है आगे हम बात कर रहे हैं DCL अर्था data control language का क्या कार है अगर हम DCL की बात करें उसे कार्ज की बात करें तो उसे कार जो में कार है DCL database की user access का प्रवंधन करता है क्या करता है user access का प्रवंधन करता है tuples relational calculus की हम बात करते हैं तो tuples relational calculus के द्वारा यह निर्धारित किया जाता है क्या निर्धारित करते हैं यह निर्धारित किया जाता है कि जो हम retrieve किया जाएगा क्या हम retrieve कर सकते हैं relational calculation अर्था non procedure language करते हैं मतब इससे एक तरह से यह non procedure language है तथा यह relational algebra से अलग होता है relational calculus जो है relational algebra से अलग होता है आगे देखते हैं domain relation calculus तो ये क्या है domain relation calculus tupper relation calculus tupper relation calculus से भिन्य होता है अगर हम बात करें domain relation calculus की तो वो उसे different होता है क्योंकि इसमें प्रियुक्त होने वाले variables अलग प्रकार की होते है next class में हम लोग entity relationship model in debions की बारे पढ़ेंगे आगे प्रियुक्त